आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ sooji ke papad की रेसिपी। बहुत ही कम टाइम में ढेर सारा पापड़ आप कैसे बनाकर तैयार कर सकते हैं, चलिए देखते हैं ये रेसिपी। देखिए कितना टेस्टी और कितना क्रंची बना हुआ है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं और देख लेते हैं क्या-क्या चाहिए। तो सबसे पहले चूल्हे पे हमने रखा है एक बड़ा सा पतीली, उसमें डालेंगे पाँच लीटर पानी और इसे ढककर हम उबलने देंगे। पानी में उबाल आ रहा है तब तक बाकी की चीज़ें आपको हम दिखा देते हैं। यहाँ पे एक केजी हमने सूजी यानी रवा लिया है, बारीक या मोटा कोई सा भी आप सूजी ले सकते हैं। ये हमने लिया है खार पापड़, उसके बाद से लिया है नमक, अजवाइन लिया है मैंने, उसके बाद जीरा लिया है, काली मिर्च और यहाँ पे दो चम्मच के करीब मूंगफली या सोयाबीन का तेल चाहिए। एक चम्मच के करीब हम काली मिर्च को कूट लेंगे बारीक। ये देखिए आपके पास काली मिर्च का पाउडर है तो वो भी आधी चम्मच के करीब आप डाल सकते हैं। एक चम्मच हमने लिया है जीरा और एक ही चम्मच हम लेंगे अजवाइन। तो यहाँ पे देखिए एक एक चम्मच दोनों चीज़ें हमने ले ली है। अब यहाँ पे हम ढाई चम्मच लेंगे नमक, यानी टेस्ट के हिसाब से आप नमक लें। ये देखिए दो चम्मच और फिर मैंने हाफ चम्मच और डाल दिया है। तो ये चीज़ें हमने तैयार कर ली है। खार पापड़ भी हमें ढाई चम्मच के करीब ही डालना है। जब खार पापड़ को आप तोड़ेंगे तो वो एक पाउडर के फॉर्म में तैयार हो जाएगा, तो उसे भी आप चम्मच से नाप लें, ढाई चम्मच और डाल दें। एक केजी सूजी के लिए ढाई चम्मच खार पापड़ काफ़ी है। चलिए पानी चेक कर लेते हैं गर्म हुआ कि नहीं। तो पानी में उबाल आ चुका है, आप यहाँ पे देख पा रहे होंगे कि पानी बिल्कुल उबल रहा है। तो जो मसाले हमने प्लेट में निकाले हैं, जीरा, थोड़ा सा पानी पहले निकाल लेते हैं आधी कप के करीब, बाद में ज़रूरत होगा तो हम डाल देंगे। और इसमें नमक, जीरा, काली मिर्च, अजवाइन, खार पापड़ जो हमने प्लेट में निकाल कर रखी थी पानी में हम डाल देंगे और आधे मिनट के लिए इसे चला लेंगे ताकि अच्छे से नमक, खार पापड़ सब कुछ पानी में मिक्स हो जाए। उसके बाद से हम पानी को चूल्हे से नीचे उतार लेंगे और इसमें फटाफट हम सूजी को मिक्स करेंगे। तो यहाँ पे सूजी जब हमें मिक्स करना है तो हम थोड़ा-थोड़ा करके डालेंगे, एक साथ सूजी को नहीं डालेंगे, नहीं तो इसमें गांठें बन जाएंगी। और इस तरीके से आप थोड़ा-थोड़ा करके सूजी को डालते हैं और एक जने इसे इस तरीके से चलाते रहेंगे तो इसमें बिल्कुल भी गांठें नहीं बनेंगी। यदि इसमें गांठें बन भी जाती है तो उसका भी हम उपाय आपको आगे बताएंगे कि आप इसमें गांठ को कैसे ख़त्म कर सकते हैं।
तो ये देखिए, इस तरीके से हमें तीन से चार मिनट तक बहुत अच्छा से इसमें मिक्स करना है सूजी को, ताकि सूजी जो है लम्स फ्री एक घोल के जैसे तैयार हो, एक डो के जैसे तैयार होगा। ये देखिए, अब अच्छा से मिक्स हो चुका है। अब वापस इसे दो मिनट के लिए चूल्हे पे रख देंगे और चलाते हुए इसे पकाएँगे। तो ये सूजी जो है पापड़ के लिए बिल्कुल रेडी है। आप गैस पे बना रहे हैं तो यहाँ पे गैस बंद कर दीजिए, चूल्हे पे बना रहे हैं तो लकड़ियों को बाहर कर दीजिए। अब यहाँ पे आँच की ज़रूरत नहीं है हमें, suji papad के लिए रेडी है। तो दो चम्मच के करीब सूजी हम एक बर्तन में निकालेंगे और बाकी सूजी को हम ढक कर रख देंगे। आप पतीली को चूल्हे पे रखें या नीचे भी उतार कर रख सकते हैं। अब एक साड़ी को फैला लेंगे या प्लास्टिक की सीट है तो उसे आप फैला लीजिए ताकि उस पर पापड़ आप सुखा पाएँ। और जो ये सूजी है एक बर्तन से इस तरीके से हम रगड़ लेंगे। कोई ग्लास कटोरी जो भी है उससे इस तरीके से मसल लीजिए ताकि इसमें कोई गुठलियाँ बच गई हो तो वो मिक्स हो जाए। अब दो हम थैली लेंगे, दो बूंद तेल लगाएँगे और थैली पे अच्छे से फैला देंगे ताकि पापड़ बनाते वक्त थैली पे पापड़ चिपके नहीं। ये देखिए, थैली पे तेल लगा लिया है मैंने। अब एक चम्मच के करीब हम सूजी लेंगे और उसका एक लोई सा तैयार करेंगे। इस तरीके से हाथों में तेल लगाकर और उसके बाद हम लोई बनाएँगे। दोनों थैलियों के बीच में लोई रखेंगे और इस तरीके से प्रेस कर देंगे। पापड़ बनकर रेडी है। अब हाथों से पकड़कर हम एक थैली को हटा लेंगे इस तरीके से और उल्टा करके हम साड़ी पे सुखा देंगे पापड़ को और ऊपर से थैली पकड़कर हम हटाएँगे। बहुत ही इजीली थैली पापड़ से हट जाती है। देखिए इस तरीके से डालेंगे और फिर इसे एक नुक्कड़ से पकड़ के थैली हटा लेंगे। तो इसी तरीके से सारे पापड़ को हम बना लेंगे। आपके पास पापड़ की मशीन नहीं है तो दो रोटी बनाने वाले चकले लीजिए और उसके बीच में इसी तरीके से थैली के बीच में रखिए। ऊपर से एक चकले के ऊपर थैली रखिए, ऊपर से दूसरे चकले को रखिए और हाथों से थोड़ा सा प्रेस कीजिए, पापड़ बनकर रेडी रहेगा और इसी तरीके से सुखा लीजिए। तो आप ये देख पा रहे होंगे एक बार का पापड़ बन चुका है। फिर मैं दो चम्मच निकालूँगी और इसका इसी तरीके से करके हम सारे पापड़ को बना लेंगे। एक साथ में आप सारे सूजी को निकाल लेंगे तो वो ठंडा होने के बाद आपके पापड़ फटने लग जाएँगे और पापड़ बन भी नहीं पाएँगे। इसलिए हमें थोड़ा-थोड़ा गरम-गरम सूजी निकालना है और बनाना है, वापस दूसरी सूजी लेकर आना है।
तो देखा आपने कितना ही आसान है इस पापड़ को बनाना और एक केजी सूजी से कितने सारे पापड़ बनकर तैयार हो गए हैं। सूख जाने के बाद आप इसे साल भर स्टोर करके रख सकते हैं। ये पापड़ बिल्कुल भी ख़राब नहीं होंगे और इसे दो दिन लगते हैं सूखने में। तो चलिए इसे दिखाती हूँ आपको कि अब इसे हम पापड़ बनने के बाद पलटेंगे कैसे और कब पलटना चाहिए। तो जब ये पापड़ मुड़ने लग जाए तो आप समझिए कि इसको अब पलट देना है। ये देखिए किनारे छोड़कर मुड़ने लग गया है। अब यहाँ पे हम पापड़ को पलट देंगे। ये देखिए कितना अच्छा से साइडों से पापड़ मुड़ने लग गया है, देख पा रहे होंगे। तो अब इस तरीके से हम उठाकर इसे पलट देंगे। तो ये देखिए एक दिन में हमारा पापड़ इतना सूख कर तैयार हुआ है, देख पा रहे होंगे। थोड़ा थोड़ा अभी ये कच्चा है, बीच में ये सफ़ेद सफ़ेद आपको दिख रहा होगा। तो एक दिन और लगेगा, बस पापड़ बनकर रेडी हो जाएगा और आप इसे पैक करके किसी डब्बे में भरकर रख सकते हैं। तो चलिए दूसरे दिन का पापड़ आपको दिखाते हैं। ये देखिए दूसरे दिन कितना अच्छा से सूख कर तैयार हो चुका है। अब इसे आप भरकर रख दीजिए और चलिए हम तल के भी दिखाते हैं। तो यहाँ पे तेल अच्छा से गर्म हो चुका है और हमने पापड़ डाल दिया है। कुछ ही सेकंड में आप देख पा रहे होंगे पापड़ कितना अच्छा से फूलकर और कितना बड़ा, कितना सफ़ेद तैयार हुआ है। तो है ना बहुत ही आसान इसे बनाना और कम टाइम में कम चीज़ों से ढेर सारा पापड़ बनाने की आसान से तरीका। तो आप इसे ज़रूर बनाइए और हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि ये रेसिपी आपको कैसी लगी। और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा, बेल आइकन ज़रूर प्रेस कीजिएगा ताकि नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन मिलती रहे और वीडियो को शेयर ज़रूर कीजिएगा। कमेंट में बताइए कि रेसिपी कैसी लगी, नेक्स्ट वीडियो क्या बनाऊं मैं आप लोगों के लिए। Thank you.